नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से एक बार स्वागत है आपके अपने channel online tutorial Guruji पर। आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि Union Bank of India का Withdrawal form यानी withdrawal slip कैसे हम सही तरीके से उसको भर सकते हैं, ताकि जब भी आप बैंक में पैसा निकलवाने जाएं तो आपका फॉर्म कभी भी रिजेक्ट ना हो और आपको परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो चलिए इसको भरने की शुरुआत करते हैं। सबसे पहली लाइन में यहाँ पे आप पढ़ सकते होंगे pay to the self us the sum of. तो यहाँ इस ब्लैंक में आपको वो सम यानी वो अमाउंट लिखना है जो पैसा आप निकलवाना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर वैसे मैंने पाँच हज़ार रुपये निकलवाने हैं तो मैं यहाँ वर्ड्स में लिखूँगा, वर्ड्स में लिखूँगा जैसे कि फाइव थाउजेंड ओनली। ऐसे ही आपको आपका अपना अमाउंट, जो अमाउंट आपने निकलवाना है उसी को वर्ड्स में यहाँ पे लिखना है। ये देखिए, उसके बाद ये यहाँ पे आपको एक बॉक्स दिख रहा होगा, सामने रुपी का एक आइकन है। यहाँ पे भी आपको सेम वही अमाउंट डालना है, लेकिन इस बार आप न्यूमेरिकल वैल्यू में डालेंगे, जैसे फाइव ट्रिपल ज़ीरो। उसके ठीक ऊपर आपको डालनी है डेट, यानी जिस डेट को आप ये फॉर्म बैंक को प्रेजेंट करेंगे वही डेट यहाँ पे आएगी। जैसे चौदह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस अगर मैं डालता हूँ तो कुछ इस तरह से फॉर्मेट में डालूंगा, आपको भी इसी फॉर्मेट में उसमें लिखना है। उसके बाद ये देखिए लेफ्ट साइड में यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर आएगा, ये लिखा भी हुआ है माई और आवर। अगर आपका इंडिविजुअल अकाउंट है तो माई पे टिक कीजिए, अगर जॉइंट अकाउंट है तो आवर पे टिक कीजिए। उसके बाद वन बाय वन करके सारे डिजिट्स अपने अकाउंट नंबर के आप इस ब्लॉक्स में डाल सकते हैं, इसमें कोई भी गलती आपसे नहीं होनी चाहिए। उसके बाद ये देखिए यहाँ पे नीचे यहाँ पे नेम ऑफ अकाउंट होल्डर पूछा गया है, तो यहाँ पर अकाउंट होल्डर का नेम आपको एग्जैक्टली जैसे आपकी पासबुक के फ्रंट पेज पे है सेम वही स्पेलिंग आपको यहाँ पे लिखनी है, उसमें कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए, नहीं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। अगर आपका इंडिविजुअल का अकाउंट है तो आप सिंगल नाम डालेंगे, अगर एक से ज़्यादा यानी जॉइंट अकाउंट है तो दोनों का नाम कोमा लगा के आप यहाँ पे लिख लिखेंगे। और इसी के ठीक ऊपर ये देखिए साइन का ऑप्शन भी आपको दिया गया है, तो यहाँ पर आपको साइन करने हैं और आपके साइन एग्जैक्टली बैंक रिकॉर्ड से मैच होने चाहिए, अदरवाइज आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। इसके अलावा आपको कहीं भी इस फॉर्म पे कुछ भी और नहीं लिखना है, बस आपको इतना ही फिल करना है और कहीं भी कटिंग वटिंग या ओवर राइटिंग नहीं करनी है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो? इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई सवाल है तो मैं नीचे कमेंट करके पूछिए, हम जल्द से जल्द आपके सवाल का जवाब देंगे। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि जब भी नई वीडियो हमारे चैनल पर आए तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, जल्द हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।